ठीक है बच्चों भाई, ओके। इसमें आज जो हमारा टॉपिक है वो एलसीएम और एचसीएफ, और इसके हिंदी में सबसे पहले तो नाम जान लो, क्योंकि सबसे जो मिस्टेक, मेजर मिस्टेक करते हैं बच्चे, वो करते हैं इसके नाम को बोलने में, ठीक है ना। सबसे पहली मिस्टेक तो, और ये मिस्टेक बता रहा हूँ कि लगभग ये मान लो 50% स्टूडेंट्स जो हैं इनके नाम को बोलने में मिस्टेक करते हैं। तो यहाँ पे एक नाम है, ठीक है, तो यहाँ पर एक नाम है लघुत्तम समापवर्तीय, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये लघुत्तम समापवर्तीय जो है, ये वाला नाम बिल्कुल सही लिखा हुआ है यहाँ पर, लघुत्तम समापवर्तीय ही होता है, और इंग्लिश में इसको हम कहते हैं लीस्ट कॉमन मल्टीपल। वर्तीय की जो इंग्लिश होती है बच्चों वो होती है मल्टीपल, तो लीस्ट कॉमन मल्टीपल इसका नाम होता है, और शॉर्टकट में कहते हैं एल सी एम, या हिंदी में बोलते हैं इसको ल, से और प बच्चों, ये हिंदी में इसका नाम हो गया शॉर्ट में एल सी एम और ल से प, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकंड इसके अंदर महत्तम समापवर्तीय गलत लिखा हुआ है। महत्तम समापवर्तीय कभी नहीं होता, हमेशा महत्तम समापवर्तक होता है। यहाँ जहाँ वर्तीय लिखा गलत लिखा हुआ है, तो इसकी जगह पर आता है वर्तक, तो हमेशा ध्यान रखना महत्तम समापवर्तक होता है, और इंग्लिश में कहते हैं इसको highest highest common highest common factor, F A C T O R factor. Shortcut में कहते हैं इसको एच सी एफ, और हिंदी में बोलेंगे शॉर्टकट में मैं, से और पे। तो सबसे पहला काम तो यह है कि इनके नाम आपको सही लेने आने चाहिए, क्योंकि 50% मैंने आपको बता दिया विद्यार्थी के नाम लेने में बड़ी मिस्टेक करते हैं और मेजर मिस्टेक करते हैं, ठीक है। तो लघुत्तम वाले में बोलोगे आप लघुत्तम समापवर्तीय, महत्तम वाले बोलोगे महत्तम समापवर्तक। लघुत्तम समापवर्तीय को एलसीएम शॉर्ट में और महत्तम समापवर्तक को एचसीएफ शॉर्ट में। और एक पॉइंट और, जो ये हमारा लघुत्तम समापवर्तक है एचसीएफ है, इसका एक दूसरा नाम भी होता है, वो होता है बच्चों जी सी और डी, ये नाम भी होता है इसका जी सी डी, मतलब जी का मतलब ग्रेटेस्ट, सी का मतलब कॉमन और डी का मतलब डिवाइजर। तो कई जगह पर देखो ये मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि हम लोग एच सी एफ पढ़ रहे हैं और कई बार क्या करता है एग्जाम में H C F word use नहीं करता, वो सीधा सीधा G C D word use करता है और जी सी डी पूछते ही बच्चा कंफ्यूज जाता है कि जी सी डी क्या पूछ लिया है। तो जी का मतलब ग्रेटेस्ट, सी का मतलब कॉमन, डी का मतलब डिवाइजर, ठीक है। तो ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर। चलिए सबसे पहले जो आज का हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा लघुत्तम समापवर्तीय, इसको महत्तम समापवर्तक को, इसको एच सी एफ को, एच सी एफ का दूसरा नाम होता है जी सी डी। हाँ, एल सी एम का कोई दूसरा नाम नहीं है, बस एल सी एम ही है ना। हाँ ठीक है, ओके। तो यहाँ पर आज का जो टॉपिक रहेगा बच्चों हमारा रहेगा लघुत्तम समापवर्तीय यानी कि एल सी एम। तो सबसे पहले थोड़ा सा आपको डेफिनेशन वगैरह देखनी है, उसके बाद क्वेश्चन पर बाद में आएंगे हम लोग, ठीक है। तो एल सी एम का देखो नाम ही मतलब आप समझ रहे हो, लीस्ट माने छोटा, लीस्ट माने छोटे से छोटा, ठीक है ना। सी माने कॉमन, एम माने मल्टीपल, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन यहाँ लिखी हुई है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करनी या ज्ञात, वह छोटी छोटी संख्या जो दी गई सभी संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो जाए, भाग हो जाए, वो एलसीएम कहलाती है। The least number is which is exactly divisible by each one of the given numbers is called their LCM. चलो खैर डेफिनेशन इतनी मायने नहीं रखती कि डेफिनेशन आपको आनी चाहिए। मेन काम यह है कि एलसीएम क्या है और इसको कैसे फाइंड किया जाता है। देखिए एलसीएम मैं एक छोटे छोटे से उदाहरण दे रहा हूं, पहले आपको कुछ नहीं सिखा रहा। मान लीजिए मैंने यहाँ पर लिखा दो और यहाँ लिखा तीन, और मैं आपसे बोलूं कि इन दो और तीन का एलसीएम बताओ। तो देखो अभी आपको कोई मेथड नहीं सीखना, आप यानी कमजोर से कमजोर बच्चा भी ये चीज सोच सकता है और सोचनी भी चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे दो और तीन का एलसीएम ज्ञात करना चाह रहे हैं। तो एलसीएम का मतलब होता है एक ऐसा छोटे से छोटा नंबर ढूंढो कि वो नंबर, वो नंबर दो से भी डिवाइड हो जाए और तीन से भी डिवाइड हो जाए, मतलब दो से भी कटे तीन से भी कटे। तो ऐसा छोटे से छोटा नंबर क्या हो सकता है, थोड़ा सा जोर डालिए दिमाग पे जरा एक दो, दो चार सेकंड के लिए। जो दो से भी कटे और तीन से भी कटे, मंजू ने सही बोला है, वो नंबर होता है छह, यानी कि सिक्स होता है, ठीक है, वेरी गुड। अच्छा, हमने यहाँ पे छोटे से छोटे की बात ही क्यों करती है, यहाँ पे बड़े से बड़ा क्यों नहीं कहा? यहाँ पे जहाँ नाम लिखा हुआ है लघुत्तम समापवर्तीय, तो ये लघुत्तम ही क्यों लिखा? यहाँ पे अगर मैं पूछ लूं कि इसका दो और तीन का महत्तम समापवर्तीय क्या होगा, महत्तम, महत्तम समापवर्तीय क्या होगा, तो ये आप बता सकते हो क्या मुझे कि महत्तम समापवर्तीय क्या होगा इसका?
भाई छोटे छोटा तो आपने बता दिया छह है, अब मैं कह रहा हूँ छोटे छोटा बताओ, बड़े से बड़ा बताओ मुझे। तो तो मेरे भाई बड़े से बड़ा ये जो इन दोनों से कट जाए, यानी ऐसा नंबर बड़े से बड़ा जो दो से भी कटे और तीन से भी कटे। ये तो छोटे छोटा था, तो छोटे छोटा तो आपने छह बता दिया कि सर छह एक ऐसा छोटे छोटा, हाँ हाँ। तो अगर वो महत्तम मैं आपसे पूछ लूं, इसके अंदर महत्तम लगा दूं वर्ड, तो महत्तम में क्या पंगा होगा? महत्तम में सबसे बड़ा पंगा ये होगा कि आप यही नहीं पता कर पाओगे वो संख्या कौन सी है, क्योंकि छह से बड़ी तो बारह भी होती है ऐसे नंबर। भाई बारह भी तो ऐसा नंबर है दो और तीन से डिविजिबल है, बारह से आगे अट्ठारह भी ऐसा नंबर है जो दो और तीन से डिविजिबल है, चौबीस भी है, तीस भी है, तो इस प्रकार से इनफाइनाइट हो जाएगा। तो यहाँ पे कभी भी महत्तम वर्ड यूज नहीं होता, यहाँ हमेशा लघुत्तम वर्ड यूज होता है, यानी जो चीज आप फाइंड कर सकते हो आपसे वही चीज पूछेगा, जो चीज फाइंड नहीं कर सकते आपसे वो चीज नहीं पूछेगा। क्लियर? तो हम्म, माइक तो आवाज करते रहते हैं तुम लोगों के सबके, ठीक है। चलिए खैर, तो यहाँ पर ये बात हो गई, इसलिए यहाँ पे छोटे छोटे की बात की। चलो थोड़ी प्रैक्टिस और करते हैं जरा अभी। दो, तीन और ये लो चार, और एलसीएम बताना है, यानी एक ऐसा छोटे से छोटा नंबर जो दो से भी कटे, तीन से भी कटे और चार से भी कटे। बोल दो भाई कोई भी रैंडमली। बारह, वेरी गुड, बारह, ट्वेल्व, वेरी गुड, एक्सीलेंट। अभी हम लोग किसी मेथड का यूज नहीं कर रहे, सिर्फ दिमाग का यूज कर रहे हैं कि हम लोग ऐसा नंबर सोच रहे हैं जो दो तीन चार से कटे, वो होगा बारह, ट्वेल्व। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीन, चार, छह और आठ, इनका मुझे एलसीएम बताना है। चौबीस, twenty four, very good, twenty four. अभी कई बच्चे ये ना सोचे कि सर ये ट्वेंटी फोर कैसा आ रहा, सिर्फ सोचना है आपको यहाँ पे, क्योंकि हम कोई मेथड अप्लाई नहीं कर रहे, और धीरे धीरे आप सोचना शुरू कर भी दोगे अगर अभी तुरंत नहीं सोच पा रहे तो, लेकिन धीरे धीरे वो सब चीज आ जाएंगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दस, बारह और पंद्रह का एलसीएम ले लेते हैं, और दस, बारह, पंद्रह का जो एलसीएम आएगा कितना, साठ। वेरी गुड। नहीं गलत बोल रहे हो, गलत बोल रहे हो, एक सौ बीस से पहले साठ भी है। साठ एक ऐसा नंबर होता है जो दस से भी कटता है, बारह से भी कटता है और पंद्रह से भी कटता है, तो एलसीएम तो साठ कहोगे, ठीक है। हाँ चलिए और देखते हैं। दस, बारह, पंद्रह और सोलह का एलसीएम बताओ मुझे क्या आएगा।
अब एक थोड़ा सा पंगा हो गया, और पंगा ये हो गया कि संख्या थोड़ी बड़ी हो गई और चार हो गई। तो एक बात आपको याद होगी, अभी आपने 10, 12, 15 का एलसीएम ज्ञात किया था, जो आया था 60। लेकिन 60 में सबसे बड़ा एक पंगा है, पंगा ये है कि 60 जो है वो इस वाले 16 से डिविजिबल नहीं है। जो ये 60 है, 60 है, वो 16 से नहीं कट रहा। देख लो आप लोग कहाँ कट रहा, 16 से कट ही नहीं रहा भाई। 16 एकम 16, 16 दूनी 32, 16 अड़तालीस, 16 चौका चौसठ, आए नहीं रहा ये 60। तो तुम क्या करोगे अब, इस वाले 60 का टेबल पढ़ लो। तो 60 का टेबल पढ़ो और वहाँ रुक जाना जहाँ 240 से कट जाए। तो 60 एकम 60, 60 दूनी 120, 120 भी देख सकते हो 16 के पाड़े में नहीं आता। 60 तिया 180, 180 भी 16 के पाड़े में नहीं आता। और 60 चौका 240, 240 16 से डिविजिबल है। कंफर्म। कई सारे बच्चे सोचेंगे सर हमें कैसे पता लगेगा, तो देखो धीरे धीरे एक अनुभव होगा, प्रैक्टिस करते रहोगे तो पता लगती रहेंगी चीजें, ठीक है। तो एक रास्ता तो आपके पास ये कि 60 का टेबल पढ़ लो, क्लियर। दूसरा आपके पास एक रास्ता और भी है, बता रहा हूं क्या रास्ता है वो। अगर कभी तुम्हें ऐसी संख्या हो, जी बोलिए। हाँ जी निकाल सकते हैं, लेकिन आपको अभी निकालना नहीं है, ध्यान रखना। अभी आपको मैंने बोला निकालना नहीं है, ध्यान रखिए बात ये। आप ऐसा मान लो कि, नमस्ते भैया कौन, मैं वीडियो भेज दूँगा तुम्हें। कौन बोल रहा, राहुल साहब बोल रहे हो क्या? ओके राहुल, ओके ठीक है राहुल। तो अच्छा मंजू, मैं आपको बता दूँ एक बात, ये आपको निकालना नहीं है, ध्यान रखना बात ये। हालाँकि तुम ऐसे निकाल सकते हो, उनको फैक्टराइजेशन मेथड से निकाल सकते हो। इस अबे यार ये कौन है, माइक ऑन कर देते हैं, बताओ यार, ये ज़िम्मेदारी नहीं समझते। भारत के नागरिकों की सबसे बड़ी समस्या ये कि ज़िम्मेदारी कोई नहीं समझता। अभी भी लॉकडाउन चल रहा है, लॉकडाउन में मैं बता रहा हूँ जितने लोग जो हैं नियम तोड़ रहे हैं सबसे ज्यादा, वो वही तोड़ रहे हैं जो सरकार के पक्ष में और खूब नियम तोड़ रहे। सबसे बड़ी बात ये। चलिए खैर, ज़िम्मेदारी कोई समझता नहीं है। अब मंजू, इसका एलसीएम आप इस तरह से भी निकाल सकते हो फैक्टराइजेशन मेथड से, लेकिन आपको निकालना नहीं है। आप ऐसा सोच लो कि मेरे हाथ बंद गए, मुझे इसका यूज नहीं करना। भाई जब तुम इसका यूज नहीं करोगे तभी तो तुम्हारा दिमाग चलेगा मंजू, नहीं। और तुम इसका यूज कर लोगे तो तुम्हारा दिमाग को सोच ही नहीं पाने का। और मैथमेटिक्स आपको बता दूँ, मैथमेटिक्स 90% ये जो है सोचने पर ही आधारित है। देखो है ना, हाँ हम लोग पेन कॉपी का तो तब यूज करते हैं जब हमारे दिमाग काम करना बंद कर देता है, दिमाग असक्षम हो जाता है किसी कैलकुलेशन को करने में, ठीक है। चलिए, तो इसमें एक चीज और थी, अभी मैंने लिखा था यहाँ 10, 12, 15 और 16, ठीक है।
तो एलसीएम मैंने इनका लिया था साठ, लेकिन साठ में एक समस्या थी। समस्या ये थी कि साठ इस सोलह से डिविजिबल नहीं है। तो मैं एक काम कर लेता हूँ, सोलह के टुकड़े कर लेता हूँ। तो चार गुना चार ये लो। अब आप ये देखोगे कि एक जो चार है, ये वाला जो चार है, ये वाला चार इस साठ को काट देगा और साठ को काट का जाएगा पंद्रह, ये लो पंद्रह आ गया। लेकिन अब जो दूसरा वाला चार है वो इस पंद्रह को नहीं काट पाएगा, इसको नहीं काट पाने का। तो हम क्या करेंगे, टेक्निक ये है, जो दूसरे वाला चार पंद्रह को नहीं काट पा रहा तो इस दूसरे वाले चार की मल्टीप्लाई मैं साठ में कर दूंगा, और जैसे ही मैं इस वाले चार की मल्टीप्लाई साठ में करूंगा तो मेरा जवाब आ जाएगा दो सौ चालीस। ये लो, एक मेथड ये भी है। हाँ, इस मेथड को भी काट देता तो फिर तो एलसीएम साठ ही हो जाता बस, और क्या होता। अनुज समझ में आ रही बात नहीं आ रही? आ गई, ठीक है, ओके। अभी मैं एक संख्या और लिख रहा हूं, अभी नंबर और लिख रहा हूं। देखो पहले मैं जो अभी जो कर रहा हूं ना, मैं क्या काम कर रहा हूं, मेरा काम, मेरा उद्देश्य ये है कि आप कम से कम छोटे छोटे नंबर का, जो छोटे छोटे नंबर हैं उनका एलसीएम आप मौखिक रूप में निकालें, मुझे बानी निकालें, यानी किसी मेथड का यूज ना करें। जैसे मंजू कह रही थी कि सर इसका तो हम एलसीएम निकाल भी सकते हैं, तो आपको मौखिक रूप में ही निकालना है, ठीक है ना। मैं अभी फिलहाल ये प्रैक्टिस करा रहा हूं आपको। चलिए और बढ़ते हैं आगे की ओर। बीस, पच्चीस, चालीस और पैंतीस, ये लो का एलसीएम निकालना मुझे। तो काफी बड़े नंबर हो गए, ठीक है, और ज्यादा भी हैं, चार नंबर हैं। तो मैं पहले ये प्रयास करूंगा मौखिक रूप में कि मैं उन नंबर पर नजर डाल लूं जिनका मैं एलसीएम आसानी से ले सकता हूं। और अगर तुम मेरी तरफ की मेरी तरफ से बात करोगे तो मेरी तरफ से ये तीन नंबर ऐसे हैं, ये वाले, जिनका मैं एलसीएम बहुत जल्दी ले सकता हूं, मुझे बानी वो भी। जवाब आएगा टू हंड्रेड, ये लीजिएगा दो सौ। तो बीस का, पच्चीस का, चालीस का एलसीएम दो सौ है, लेकिन दो सौ के अंदर भी एक समस्या है कि दो सौ इस पैंतीस से डिविजिबल नहीं है। तो अब आपके सामने दो रास्ते हैं, या तो दो सौ का टेबल पढ़ना शुरू कर दो, टेबल पढ़ते जाओ पढ़ते जाओ और वहां रुक जाना जहां ये पैंतीस से कट जाए, या फिर सेकंड आपके पास रास्ता ये वाला है जो मैंने अभी बताया था कि इस पैंतीस के फैक्टर कर लो, तोड़ दो इसको। हाँ, तो इसको तोड़ोगे तो पांच गुना बनेगा सात। ये अब पांच गुना सात में क्या है जरा सुन लीजिएगा।
ये वाला जो पाँच है, इस वाले 200 को डिवाइड कर देगा और आ जाएगा 40। लेकिन अब समस्या कहाँ है, ये वाला जो सात है इस वाले 40 को डिवाइड नहीं कर पा रहा है, तो इसीलिए मैं क्या करूँगा, इस वाले सात की मल्टीप्लाई जो डिवाइड नहीं कर पा रहा है इसकी मल्टीप्लाई मूल संख्या जो थी यानी 200 जो था तुम्हारा इसमें कर दूँगा। तो जैसे ही मल्टीप्लाई करूँगा तो 200 गुना सात जवाब आएगा 1400, तो इसका एलसीएम 1400 आ जाएगा। ठीक है, यानी मेरा अभी प्रयास सिर्फ ये है कि आप एलसीएम निकालने के लिए कोई मेथड यूज ना करें, बस फिलहाल आप इस तरह से मौखिक रूप से निकालना सीखिए। चलिए अब दूसरी बात आती है, सर नंबर इससे भी बड़े आ गए, इससे भयानक नंबर आ गए तो क्या होगा? तो फिर तो आपको पता है एलसीएम निकालने की एक विधि होती है, और एलसीएम निकालने की जो विधि होती है उसका नाम होता है गुणनखंड विधि, यानी factorisation method, factorisation factorisation method, ये वाला एक मेथड होता है। ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ जरा बच्चों, इसे अंदर कर दो, बस इसे पूरे इस घर के अंदर बंद कर दो इसमें। हाँ भाई स्टूडेंट्स आ जाओ। तो फैक्टराइजेशन मेथड यही होता है, सबने पढ़ रखा होगा, बहुत पुराना मेथड है। मान लो मुझे एलसीएम निकालना है दस का, बारह का और पंद्रह का निकालना है, तो इस तरह से करते जाएँगे। जो कॉमन है वो ले लीजिएगा इसके अंदर। ठीक है बच्चों, जिम्मेदार बनो, अपना माइक ऑफ ऑन मत रखा करो, ऑफ कर दिया करो। ठीक है, चलिए दो से काट सकते हैं, दो पंजे दस, दो छिंग बारह, ये कटेगा नहीं, पंद्रह ऐसे लिख देंगे। फिर पाँच से काट सकते हैं, पाँच से दो नंबर कट जाएँगे, पाँच एकम पाँच, छः नहीं कटेगा, पाँच तिया पंद्रह, और फिर तीन से काट सकते हैं हम लोग, एक तीन दूनी छः, तीन एकम तीन, फिर दो से काट सकते हैं, ये लो, और इनकी हम आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, दो गुना पाँच गुना तीन गुना दो, तो ये मेथड कहलाता हमारा फैक्टराइजेशन मेथड। पर देखो आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, छोटी छोटी संख्याओं का इस तरह से एलसीएम निकालोगे तो दूसरा पक्ष जो है नहीं, कोई भी एक ठीक ठाक व्यक्ति वो आपके अंदर पहचान लेगा कि आपके अंदर टैलेंट की कमी है अभी, सही है ना भाई। मान लो आपको 10 12 15 का एलसीएम लेने में भी इस मेथड की जरूरत पड़ रही है, आप ऐसे निकाल रहे हो तो कोई भी समझ जाएगा, मतलब आप लोग पूरी तरह प्रिपेयर नहीं है। ठीक है, तो इस तरह से एलसीएम नहीं निकालना है, केवल तब निकालना है जब संख्या आपके दिमाग से परे हो। ठीक है, हम्म, चलिए अब एक सवाल और उठता है कि हम ये कैसे पहचानेंगे, हम ये कैसे पहचानेंगे, हम ये कैसे पहचानेंगे कि किस सवाल में एलसीएम निकालना है, कि किस सवाल में एलसीएम निकालना है या एचसीएफ निकालना है, ये कैसे पहचाने कि किस सवाल में एलसीएम निकालना है या एचसीएफ निकालना है या कुछ और करना है। तो आपको मैं दो बातें बता रहा हूं। एलसीएम, हम्म ठीक है, हम्म कौन बोल रहे हैं ये? राहुल साद, आज के बाद ये मत बोलना कभी भी अब, ठीक है। हम्म चलिए सुनिए बात ध्यानपूर्वक। देखिए एग्जाम में जो एलसीएम से रिलेटेड सवाल आएंगे वो दो तरह के आएंगे। एक तो आएंगे डायरेक्ट वे में, डायरेक्ट वे, और एक आएंगे बच्चों इनडायरेक्ट वे में, इनडायरेक्ट वे। अब ये डायरेक्ट वे क्या है और यार ये इनडायरेक्ट वे क्या है? डायरेक्ट वे में साफ साफ बोला जाएगा कि एलसीएम ज्ञात करो, वहां लिखा होगा क्वेश्चन के अंदर कि एलसीएम ज्ञात करो। लेकिन इनडायरेक्ट वे में कहीं भी सवाल के अंदर एलसीएम शब्द का जिक्र नहीं होगा। सही है। जैसे मैं एग्जांपल तुम्हें देके बता रहा हूं, इसमें आ, मैं बता रहा हूं कि क्वेश्चन किस तरीके से एग्जाम में वो आपसे पूछेगा। डायरेक्ट वे क्या है? डायरेक्ट वे का मतलब है यहाँ पर कि आपको डायरेक्ट ये बोल देगा कि जी इसमें ये करना है, इसमें एलसीएम निकालना है, डायरेक्ट बोलेगा बिल्कुल स्पष्ट। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर, हम्म, कौन सा क्वेश्चन दिखाऊं, चलो क्वेश्चन तो मेरे पास कोई नहीं है। जैसे ये वाला देख रहे हो आप पहला क्वेश्चन, तो ये यहाँ लिख रखा है कि 315, 441, 357 का एचसीएफ क्या है, तो डायरेक्ट वे कहलाता है। ये डायरेक्ट वे में क्या करेगा, डायरेक्ट वे के अंदर आपको वो सीधा सीधा बोलेगा कि इनका एलसीएम निकाल दो जी मुझे, और कुछ नहीं बोलेगा। जैसे आप देखो ये वाला क्वेश्चन इस पेज पर देखो, ये रहा, इसे बोलते हैं डायरेक्ट वे। ये एक डायरेक्ट वे का एग्जाम्पल है। साफ बोला है कि इक्यासी का और 216 का एलसीएम ज्ञात करो, तो डायरेक्ट वे हो गया, यानी खुद कह रहा है कि एलसीएम ज्ञात करो। अब इनडायरेक्ट वे क्या होता है मेरे भाई? इनडायरेक्ट वे ये होता है, जैसे मैं आपको दिखा दूं इनडायरेक्ट वे क्या होगा। इनडायरेक्ट वे में कहीं भी सवाल में ये नहीं लिखा होगा कि इसमें आपको एलसीएम निकालना है, वहां पे आपको अपनी तर्क बुद्धि का यूज करना है और ये पता लगाना कि हमें क्या करना है। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं सवाल, हाँ आ, सवाल सवाल आ जाए भाई, चलिए भाई, सवाल आने वाला है, ये लो। जैसे अब ये वाला क्वेश्चन लिखा हुआ है, आप देख सकते हो ये वाला सवाल। अब इस सवाल, पूरे सवाल को पढ़ लो आप। पूरे सवाल में ना तो एचसीएफ का ज़िक्र हुआ है और ना पूरे सवाल में एलसीएम का ज़िक्र हुआ है। आप सवाल पढ़ लो, छह अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जिसको 20, 25, 30 से भाग करने पर प्रत्येक दशा में 10 शेष बचे। तो राहुल साहब तुम ही बताओ इस सवाल में क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है कि एचसीएफ निकालना है? सवाल में तो कहीं नहीं लिखा, लेकिन आप अपनी तर्क बुद्धि का यूज़ करके बताओ, एलसीएम निकालना कि एचसीएफ निकालना? राहुल साद, इसमें एचसीएफ निकाल सकते हैं। हम्म ठीक है, चलो और उसे पूछते हैं अभी, और बच्चे भी हैं यहाँ पर हमारे पास। एलसीएम निकालना पड़ेगा, राहुल उसने बोला, दीपक मलियाना फाटक ने, ओके। और मंजीत सिंह आवाज सुन रहे हो? आ रही आवाज? नहीं मंजीत सिंह, चलिए मंजीत को आवाज मतलब वहां की रिप्लाई नहीं आती। मनोज कुमार बहरोड, आवाज आ रही हो तो क्या निकाले इसमें? एचसीएफ निकालेंगे कि एलसीएम निकालेंगे? एचसीएफ। चलिए अभी और देखते हैं जरा हम लोग, हम्म, देखें जरा और कौन कौन जुड़े हुए हैं। आज जो है कुछ बच्चों के इसमें प्रॉब्लम चल रही है। अनुज तोमर तुम ही बता दो फाइनली एचसीएफ निकालना है या एलसीएम निकालना है? एलसीएम, ठीक है। तो देखो एक बात बता दूं स्टूडेंट्स, इस वाले सवाल में बड़ा तगड़ा कंफ्यूजन है, बहुत भयंकर कंफ्यूजन है। बच्चे सोचते हैं कि यहाँ लिखा है बड़ी से बड़ी, और बड़ी से बड़ी देख करके उनके मन में आता है कि हम एचसीएफ निकाल दें। तो ये ऐसा मान लो कि उनके साथ धोखा हो गया हो। तो ध्यान रखें इस क्वेश्चन के अंदर एचसीएफ नहीं निकलेगा, इसमें एलसीएम निकलेगा। क्लियर बात ये? तो यहाँ थोड़ा सा, हाँ अब ये इनडायरेक्ट वे हो गया ना, इनडायरेक्ट वे का मतलब समझ रहे हो ना भाई, क्वेश्चन में तो कहीं नहीं लिखा ना मंजू, क्या करना है तुम्हें ये बताओ, कहीं लिखा क्वेश्चन में ये बताओ, नहीं लिखा, तो ये इनडायरेक्ट वे हो गया। अब तुम्हें क्या करना है भाई, डायरेक्ट वे तो वो हो गया, वो बोल दे के एलसीएम निकाल लो जी, एलसीएम निकाल लो, खत्म बात, और क्या करना है, कुछ करना ही नहीं। एचसीएफ निकाल लो जी, एचसीएफ निकाल लो जी, कोई बात नहीं, जो भी करा, जो आदेश दे रहा वो दे रहा। लेकिन यहाँ पे इस क्वेश्चन को पढ़ने पर तो कहीं लिख ही नहीं रहा कि एलसीएम निकालना कि एचसीएफ निकालना है। तो अब सवाल ये उठता है, चलिए बच्चों ये तो था एक पॉइंट, अभी इस पर बात नहीं करते। अब सवाल ये उठता है, मैंने बताया था दो तरह के सवाल हैं, डायरेक्ट वे और इनडायरेक्ट वे, ठीक है। डायरेक्ट वे में तो आपको पता लग ही जाएगा कि हमें एलसीएम निकालना है, लेकिन इनडायरेक्ट वे में आप ये कैसे पहचानोगे कि इसमें एलसीएम निकालना है? अब जैसा सवाल था वहां पे, वहां लिखा तो था बड़े से बड़ा, लेकिन हम निकाल रहे हैं एचसीएफ। तो क्यों निकाल रहे हैं, आखिरकार क्या पहचान है, हम कैसे पहचानेंगे? आपके मन में आ रहा होगा कि सर ने तो बता दिया कि एलसीएम निकालना है, लेकिन सबसे मेजर प्रॉब्लम यह है कि आपको पता कैसे लगेगा कि एलसीएम निकालना। चलिए अब उस मुद्दे पर बात करते हैं। देखिए एलसीएम ज्ञात करने की तीन मेजर पहचान बता रहा हूं आपको, जिससे आप ये पहचान कर लोगे कि इस सवाल के अंदर हमें एलसीएम निकालना है। तीन पहचान, ठीक है। तो वे पहचान आप चाहे नोट भी कर ले, क्योंकि यहां कहीं नहीं लिखी हुई वे पहचान। तो पहचान नंबर एक बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट पहचान क्या है? जिन प्रश्नों में आप लिखना चाहें लिख लें, क्योंकि स्क्रीन पे इतनी सारी चीज नहीं लिखी जाएगी। जिन प्रश्नों में, है ना, लिख लोगे ना, ठीक है। जिन प्रश्नों में, जिन प्रश्नों में कम से कम, कम से कम, हाँ मैं बोल भी रहा हूं, लिख भी रहा हूं, दोनों ही काम कर रहा हूं। जिन प्रश्नों में कम से कम या छोटी से छोटी, या छोटी से छोटी संख्या पूछी गई हो, संख्या पूछी गई हो, जिन प्रश्नों में कम से कम या छोटी से छोटी संख्या पूछी गई हो वहां एलसीएम लेते हैं। ठीक है बच्चों, वहां एलसीएम लेते हैं, वहां एलसीएम लेते हैं। तो ये वाला पॉइंट क्लियर हो गया होगा। जब भी वो सवाल में बोल देगा कि छोटी से छोटी या कम से कम संख्या ज्ञात करो, तो आप क्या करोगे, तुरंत एलसीएम निकाल लोगे। ये पहचान हो गई अभी, ठीक है। हम्म। चलिए पहचान नंबर दो पर आते हैं बच्चों। पहचान नंबर दो क्या है? पहचान नंबर दो, जिन प्रश्नों में, जिन प्रश्नों में, जिन प्रश्नों में, ठीक है बच्चों, और जिन प्रश्नों में किसी घटना की, किसी घटना की पुनरावृत्ति, पुनरावृत्ति को इंग्लिश में कहते हैं रिपीटेशन, इंग्लिश में लिख लेना, हाँ, बार बार दोहराना, फ्रीक्वेंसी, पुनरावृत्ति हो रही हो, हो रही हो, तो वहां एलसीएम लेते हैं, एलसीएम लेते हैं। अब थोड़ा सा हम पाँच मिनट का टाइम लेंगे इस वाले वर्ड को समझने में, पुनरावृत्ति को समझने में, ठीक है। इसको थोड़ा डिटेल में समझेंगे। और तो जिन प्रश्नों में किसी घटना की पुनरावृत्ति हो रही हो तो वहां एलसीएम लेते हैं और पुनरावृत्ति पर थोड़ा सा हम टाइम लेंगे, एक डेढ़ मिनट का, इसको समझेंगे। चलिए, पुनरावृत्ति का मतलब है तीन प्रकार के सवाल आएंगे आपके पुनरावृत्ति वाले, रिपीटेशन वाले जो है तीन तरह के सवाल होंगे। अब सुन लीजिए, मुख्य तीन तरह के, ऐसा नहीं कि केवल तीन तरह के हैं, बन तो चार तरह के, पांच तरह के, छह तरह के सकते हैं, लेकिन मैं वो बता रहा हूं जो एग्जाम में अधिकतर आते हैं, ठीक है। तो नंबर एक पुनरावृत्ति के ऊपर बता रहा हूं पहले आपको, मंदिर की घंटी वाले प्रश्न, मंदिर की घंटी वाले प्रश्न। तो जितने भी मंदिर की घंटी वाले सवाल होंगे वहां पे रिपीटेशन होगा। आपको पता है कि मंदिर की घंटियां जब बजती हैं, चार घंटियां हो, पांच घंटियां हो, तो ऐसा तो है नहीं कि वो एक बार बजेंगी, एक बार बज के चुप हो जाएंगी। वो अपने अपने इंटरवल पर क्या होती रहेंगी, बार बार बजती रहेंगी। तो वहां पे जो भी ये घटना घटेगी तो वहां पे रिपीटेशन होगा, और रिपीटेशन होगा तो क्या निकालोगे आप, एलसीएम फाइंड आउट करोगे, ठीक है। चलिए, जितने भी मंदिर की घंटी वाले सवाल तुम्हें मिलेंगे चैप्टर के अंदर, सब में एलसीएम निकालना है। सेकंड पॉइंट, वृत्ताकार मार्ग। वृत्ताकार मार्ग को इंग्लिश में कहते हैं सर्कुलर रोड, ठीक है बच्चों। इंग्लिश में लिख लेना जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों, क्योंकि यही इंग्लिश मीडियम वालों के लिए हार्ड होता है थोड़ा, वृत्ताकार क्या होता है। तो वृत्ताकार मार्ग का मतलब हो गया सर्कुलर रोड, ठीक है। वृत्ताकार मार्ग पर दौड़ते हुए कुछ व्यक्ति, दौड़ते हुए कुछ व्यक्ति। जब भी ऐसा कोई प्रश्न आएगा कि एक वृत्ताकार मार्ग होगा, उस पर कुछ व्यक्ति दौड़ रहे होंगे और वो बोलेगा बताओ कितने समय बाद ये मिलेंगे, तो ऐसा जब भी क्वेश्चन आएगा आप वहां पे हमेशा एलसीएम निकालोगे, एलसीएम ज्ञात करोगे, ठीक है। दो पॉइंट हो गए इसके अंदर अब पुनरावृत्ति वाले के, क्लियर। चलिए इसको वृत्ताकार मार्ग को मैं एक बार समझा दूं जरा। एक ऐसे सर्कुलर स्टेडियम होगा और उस सर्कुलर स्टेडियम पर क्या होगा, हम्म, तीन व्यक्ति होंगे, दो व्यक्ति होंगे, चार व्यक्ति, कुछ भी हो सकते हैं। मान लो तीन व्यक्ति हैं ए, बी और सी, वो इस वाले बिंदु से दौड़ना आरंभ करेंगे और सेम डायरेक्शन में, डायरेक्शन की ये वाली होगी ऐसे करके, ठीक है, और वो आपको बोलेगा कि जो ए है वो पूरा चक्कर लगाता है दस सेकंड के अंदर, बी पूरा चक्कर लगाता है बारह सेकंड में, और सी पूरा चक्कर लगाता है पंद्रह सेकंड में। और आपसे वो बोलेगा बताओ दौड़ने के कितनी देर बाद, यानी दौड़ने के कितनी देर बाद ये तीनों यहीं पर आकर के मिल जाएँगे। तो यानी यहीं से दौड़ना आरंभ करेंगे तीनों और दौड़ते रहेंगे दौड़ते रहेंगे दौड़ते रहेंगे। तो कितने टाइम के बाद फिर वो घटना घटेगी कि तीनों यहीं पर आरंभिक बिंदु इनिशियल पॉइंट पर आकर के मिल जाएँगे। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आएगा तो वहाँ पर आप क्या निकालोगे, एलसीएम निकालोगे, माइंड में चिपका लो बात ये, मैंने चित्र भी बना दिया, याद रहनी चाहिए, ठीक है। अब एक पॉइंट और आता है इंपॉर्टेंट, जिसके ऊपर मैंने अभी सवाल आपको दिखाया था, वो पॉइंट आप लोग अच्छे से नोट कर लो क्योंकि उसमें बड़ा तकड़ा कंफ्यूजन रहता है। जिन प्रश्नों में जिन प्रश्नों में कुछ अंकों वाली, हाँ बोलो बोलो, अच्छा चौराहे की ट्रैफिक लाइट वाला, हाँ भाई आशुतोष सही बोल रहा है, एक मिनट रुक जाओ जाओ। पुनरावृत्ति वाले पॉइंट में एक पॉइंट रह गया हमारा, तो पुनरावृत्ति वाले पॉइंट में दो पॉइंट तो हो गए हमारे, एक तो ये वाला हो गया वृत्ताकार वाला, एक उससे पहले वाला हो गया, एक पॉइंट और आता है बच्चों इसके अंदर, तीसरा पॉइंट बता रहा हूं उसमें पुनरावृत्ति वाले रिपीटेशन वाले में, चौराहे की ट्रैफिक लाइट वाले क्वेश्चन, जितने भी चौराहे की ट्रैफिक लाइट वाले क्वेश्चन आएँगे, ट्रैफिक लाइट्स वाले क्वेश्चन आएँगे, सभी के अंदर आप एलसीएम निकालोगे, ध्यान रख लो, पहचान कर लो। ये तो इतने कॉमन वर्ड है, जहाँ भी तुम्हें दिख जाना चौराहे की ट्रैफिक लाइट्स वाले क्वेश्चन, तुरंत एलसीएम निकालना है, ठीक है। एचसीएफ का भी निकलेगा नहीं इसके अंदर, तुरंत एलसीएम। चलिए अब आते हैं हम लोग पॉइंट नंबर तीन पर, दो पॉइंट हमारे कवर हो गए, तीसरा पॉइंट इसे कर लीजिएगा नोट अच्छी तरह से। जिन प्रश्नों में जिन प्रश्नों में कुछ अंकों वाली जिन प्रश्नों में कुछ अंकों वाली छोटी से छोटी या बड़ी से बड़ी, ये देखो बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट आया, बड़ी से बड़ी।
बड़ी से बड़ी संख्या पूछी गई हो तो वहाँ बच्चों एलसीएम लेते हैं। इस वाले पॉइंट पर जरा थोड़ा गौर करना, मैं समझाऊँगा इसको भी, है ना। हम्म। इसे नोट कर लो आप लोग। जिन प्रश्नों में कुछ अंकों वाली छोटी से छोटी या बड़ी से बड़ी संख्या पूछी गई हो वहाँ एलसीएम फाइंड करना है, ठीक है। चलिए अब इसके अंदर ये दो वर्ड मैं आपको समझा रहा हूं। एक तो कुछ अंकों का मतलब क्या है, यहाँ पे कुछ अंकों का मतलब हो गया बच्चों चार अंकों वाली, पाँच अंकों वाली, छह अंकों वाली, कुछ का मतलब कुछ अंक होंगे, ठीक है, चाहे वो दो अंक वाली हो, तीन अंक वाली हो, चार अंक वाली, पाँच अंक वाली, ऐसे बोलेगा वो। और वो आपसे चाहे छोटी से छोटी बोले या बड़ी से बड़ी बोले, ध्यान रखना बात ये, निकालोगे एलसीएम ही। तो इसी वाले पॉइंट को याद करके मैंने ये पता लगाया था, अभी जो आपसे सवाल पूछा था कि इस सवाल में एलसीएम निकलेगा इस वाले सवाल में। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, यहाँ लिखा पाँच अंकों की, तो पाँच अंकों की यानी पाँच आ गया ना यहाँ पे, पाँच अंकों की। अब यहाँ पर ये जो वर्ड लिखा है ये वाला, चाहे वो छोटी से छोटी कहता या वो बड़ी से बड़ी कह रहा है, निकालूँगा मैं एलसीएम ही, ध्यान रखना बात ये। तो यहाँ लिखा पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो, तो जैसे ही पाँच अंकों की आ गया तुरंत मेरा माइंड अलर्ट हो गया कि ये ये वाला टाइप है, ठीक है। तो यहाँ पे एलसीएम निकलेगा, ठीक है। और आप देख सकते हो छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो, यहाँ भी एलसीएम निकलेगा, क्लियर बात ये। और पीछे पहुँच जाओ तो आप देख सकते हो चार अंकों की छोटी से छोटी ज्ञात करो तो यहाँ भी एलसीएम निकलेगा। तो पहचान मेजर क्या है, मेजर पहचान है शुरू में लिखा होगा, स्टार्टिंग जो होगी क्वेश्चन की वहाँ से होगी, चार अंकों की, पाँच अंकों की, छह अंकों की, चाहे वो छोटी से छोटी कहे या चाहे वो बड़ी से बड़ी कहे, आपको एलसीएम ही निकालना है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल ही ज्ञात करना है। तो यहाँ तक कोई डाउट है तो मुझे बताओ कि सर यहाँ तक डाउट है। अब हम करते हैं सवाल को हल करना शुरू। आपको मैं थोड़ा टाइम दे रहा हूं, कोई डाउट हो तो मुझे हिंट दे दो भाई। ठीक है, चलिए टाइप वन देखो मैंने जो नोट्स हैं बच्चों इस तरह से डिजाइन किए हुए हैं कि इनको कमजोर से कमजोर बच्चा भी कर सकता है और जिसको मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन चाहिए उसकी पूर्ति भी ये नोट्स करेंगे। यानी अब आपको जो है कोई अलग से किताब करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ ये सिंगल नोट्स करो और कुछ नहीं करना आपको, ठीक है। बाकी सारी जिम्मेदारी आप मेरे ऊपर छोड़ दो, आप सिर्फ पढ़ते रहो। ये नोट्स तैयार करने का काम मैं कर रहा हूँ, ठीक है, मतलब बेस्ट से बेस्ट देने की। हाँ पीडीएफ इसकी मैं करूंगा लगभग ये वाली पीडीएफ तो पूरी नहीं है, कंप्यूटर से निकालनी पड़ेगी। सुबह बना रहा था मैं पीडीएफ, इसमें क्या है ना, इसमें सबसे बड़ा लफड़ा ये है यार, इसमें फॉन्ट में दिक्कत आती है पीडीएफ बनाने में, एक भी फॉन्ट मिस हो जाओ पीडीएफ नहीं बनती इसकी। चलिए मैं सेंड कर दूंगा जल्दी, है ना, हाँ शाम तक तो सेंड कर ही दूंगा श्योर, बिल्कुल ठीक है। चलिए अब पहला सवाल बच्चों, टाइप वन, वह छोटी से छोटी। तो देखो जैसे ही आया छोटी छोटी, तुरंत एकदम माइंड अलर्ट हो जाओ, कर लो, एलसीएम निकालना है। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जो दो, तीन, चार, पांच और दस से भाग हो सके। मतलब जो दो से भी डिविजिबल हो, तीन से भी, चार से भी, पांच से भी, दस से भी डिविजिबल हो और हर दशा में एक शेष बचाए। तो सबसे पहली बात, इनका एलसीएम निकाल लो बिना किसी मेथड के। कोई भी बच्चा बोल दे रैंडमली, इनका एलसीएम आ जाएगा बच्चों साठ यानी सिक्सटी। थोड़ा सोचने की कोशिश किया करो, सिक्सटी। अब सुनिए बात, सिक्सटी एक ऐसा छोटे से छोटा नंबर है जिसको, यानी सिक्सटी को अगर मैं दो से डिवाइड करूं, तीन से डिवाइड करूं, चार से डिवाइड करूं, पांच से डिवाइड करूं, दस से डिवाइड करूं, तो ये पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा सिक्सटी। लेकिन वो कह रहा है मेरे भाई प्रत्येक दशा में एक शेष बचे, तो एक शेष तब बचेगा जब ये वाला नंबर जो सिक्सटी है एक फालतू होगा। तो ऐड करोगे बच्चों जवाब आएगा सिक्सटी वन, सॉरी सिक्सटी वन। तो सिक्सटी वन एक, हाँ अनुज बस शुरू कर रहे हैं, बच्चों को आने दो जरा, आ रहे हैं भी धीरे धीरे, है ना।
चलिए स्टूडेंट्स, ठीक है, तो उसका आंसर आ गया हमारा बच्चों 61। इसी तरह से आप लोग क्वेश्चन देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 2 सेम है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जो 12, 15, 10 से भाग हो सके और प्रत्येक दशा में 5 शेष बचाए। तो 12, 15, 10 का एलसीएम बच्चों 60 और जितना शेष बचेगा उतना ऐड कर दो 65 आपका आंसर, ठीक है। अब आपके लिए होमवर्क जो है वो question number 3, question number 4 आपका होमवर्क रहेगा, ठीक है। आप सभी लोग एक काम करो, क्योंकि मैं पीडीएफ तो शाम तक सेंड करूंगा, फिलहाल आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि घर पे बैठ के कुछ कर सको, ठीक है स्टूडेंट्स। हाँ, सबके पास मोबाइल तो एंड्रॉइड होगा ही, तो क्योंकि तभी पढ़ रहे हो तभी पॉसिबल है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि तुम लोग शाम तक क्वेश्चन कर सको, ठीक है। चलिए टाइप नंबर सेकंड बच्चों, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो। तो देखो एकदम पता लग गया पढ़ते ही एलसीएम निकालना है, जिसको 12, 15, 16 से भाग करने पर क्रमशः रिस्पेक्टिवली 7, 10 और 11 शेष बचे। अब सबसे पहली चीज तो ये कि इस वाले टाइप में जो पहला टाइप था और इसमें क्या डिफरेंस है, दोनों में डिफरेंस ये है कि पहले वाले टाइप में प्रत्येक दशा में इक्वल रिमाइंडर था और इस बार अलग-अलग रिमाइंडर हैं, समझने की कोशिश करें। तो दोनों टाइप के अंदर कोई डिफरेंस ये है कि पहले वाले टाइप में जो था वो सब में शेष, अ, सेम था, इसमें जो शेष है वो अलग-अलग है, ठीक है। चलिए वो कहता है एक ऐसा लिस्ट नंबर ज्ञात करो जिसको अगर मैं 12 से डिवाइड करूं तो भाई 7 शेष बचे, अगर मैं 15 से डिवाइड करूं तो 10 शेष बचे, और अगर मैं 16 से डिवाइड करूं तो 11 शेष बचे। तो तुम्हें देखो यहाँ पे पहले बता रहा हूं, थोड़ा सा स्ट्रेटेजी बदलेगी यहाँ पर। जिस क्वेश्चन में शेष अलग-अलग होंगे तो वहां पे क्या करोगे तुम, इस 12 में से 7 माइनस करोगे 5, हाँ, और इसमें भी बचेगा 5 और इसमें बचेगा 5। और एक बात आपको बता दूं, देखो दो में से एक चीज सेम जरूर मिलेगी। जैसे पहले वाले टाइप की बात करो तो पहले वाले टाइप में प्रत्येक दशा में जो शेष था वो समान था, यानी पहले वाले टाइप में ये वाली चीज आपको बता रहा हूं मैं, ये जो शेष थे ये वाले वो सब में इक्वल थे। अब दूसरी बात, अगर मान लो ये वाले शेष इक्वल नहीं है किसी वजह से, तो 110% ये वाले जो रिमाइंडर हैं, ये जो आए हैं तुम्हारे घटा करके, ये जरूर शेष मिलेंगे, सॉरी सेम मिलेंगे। यानी कि एक चीज इक्वल पक्का मिलेगी, या तो रिमाइंडर इक्वल मिलेंगे, नहीं ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा पॉसिबल ही ना, ऐसा नहीं हो सकता।
ठीक है, हाँ ध्यान रखना। फिर नंबर कैसे ज्ञात करोगे, नंबर ही ज्ञात नहीं होने का, फिर तो अलग अलग नंबर बैठ जाएँगे सारे। चलिए, तो ये वाला जो आए हैं डिफरेंस आए हैं ये हमेशा सेम होंगे। और अब क्या करोगे, 12 का, 15 का, 16 का एलसीएम लो, तो 12, 15 और 16 का जो एलसीएम आएगा बच्चों वो अभी मैंने आपको निकाल के बताया था 240 आएगा। और 240 में से जो डिफरेंस आ रहा है, डिफरेंस देख रहे हो सब में, सभी में डिफरेंस पाँच पाँच का है, तो पाँच यहाँ से माइनस करोगे, ध्यान रखना बात ये। तो माइनस करने के बाद आएगा आपका 235। तो 235 एक ऐसा नंबर है बच्चों, ये 235 एक ऐसा नंबर है जिसको 12 से डिवाइड करोगे तो 7 बचेगा, 15 से डिवाइड करोगे तो 10 बचेगा, 16 से डिवाइड करोगे तो 11 बचेगा। तो वो नंबर है बच्चों 235। कॉपी कर लो, अगला क्वेश्चन और करते हैं बच्चों इसके अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करो जिसको 20, 25, 35, 40 से भाग करने पर 14, 19, 29 और 34 शेष बचे। चलिए कैसे करना देखिए जरा। तो वो कह रहा है 20, 25, 35 और 40 से डिवाइड करने पर क्रमशः 14, 19, 29 और 34 शेष बचे। तो सब में इनको घटा लोगे, इनका डिफरेंस देख लोगे, सभी में डिफरेंस बच्चों 6, 6 और 6 का आएगा। और उसके बाद क्या करोगे, 20 का, 25 का, 35 का, 40 का एलसीएम लोगे। अभी मैंने कुछ देर पहले आपको निकाल के बताया था 1400 आएगा, और 1400 में से ये जो डिफरेंस आ रहा है सब में 6 6 का, ये 6 यहाँ से माइनस कर दोगे तो जवाब आएगा तेरह सौ चौरानवे, वन थ्री नाइन फोर। ठीक है, वन थ्री नाइन फोर ये आपका आएगा जवाब, वन थ्री नाइन फोर। ठीक है स्टूडेंट्स, का स्क्रीनशॉट ले लो, और आपके लिए आज का जो होमवर्क रहेगा वो ज़्यादा नहीं है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि आप घर से ताकि क्वेश्चन कर सको। सेकंड क्वेश्चन मैंने कर दिया, तीसरा चौथा क्वेश्चन आपके लिए है, बाकी हम लोग करते हैं बच्चों कल नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। और बाकी सारी आपको पीडीएफ इसका शाम तक मिल जाएगा। कल हिंदी की क्लास चलानी है, किस टाइम पर चलेगी वो भी आपको शाम को मैं व्हाट्सअप कर दूँगा कि कल किस टाइम पर हिंदी की क्लास चलाऊँगा, ठीक है। चलिए स्टूडेंट्स बस ठीक है, ओके थैंक्स।
हाँ डिस्काउंट की वीडियो मैंने लगा रखी थी अपलोड करने के लिए, लेकिन उसमें प्रॉब्लम होने लगी टैबलेट में, तो मैंने इसमें फिर क्लास ले ली। अब इसके बाद फिर लगा दूँगा यार। हम्म, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके बाय। क्या कह रहे हो? हाँ कल क्लास चला लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, संडे वगैरह तो कोई इशू नहीं है। ठीक है, जो भी अपडेट होगी वो तो तुम्हें मोबाइल पे मिल जाएगी ना। हम्म, ठीक है।